The ultimate sports में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो वेडनेसडे को इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का पहला टी ट्वेंटी मैच खेला गया और भारत ने शानदार जीत हासिल की। पर इस मैच के दौरान एक घटना घटी जिसको लेके सोशल मीडिया में काफ़ी हल्ला मचा हुआ है। दरअसल न्यूजीलैंड जब बैटिंग कर रहा था और न्यूजीलैंड का आखिरी ओवर चल रहा था न्यूजीलैंड के इनिंग्स का, तो मोहम्मद सिराज गेंदबाजी कर रहे थे। मोहम्मद सिराज की गेंदबाजी करते हुए बैट्समैन ने बॉल को मारा और वो बॉल आके सीधा सिराज के उंगली में लगी। तभी मोहम्मद सिराज के उंगली से खून निकलने लगा। कुछ देर के लिए मैच रुका भी क्योंकि मोहम्मद सिराज की उंगली से बहुत ज़्यादा खून बह रहा था। तुरंत भारत के फिजियो आए और उन्होंने मोहम्मद सिराज का इलाज करना शुरू कर दिया। जितने भी फैंस थे, जितने भी लोग टीवी पे देख रहे थे, सबको यही लगा कि मोहम्मद सिराज शायद इस मैच में तो और गेंदबाजी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जैसे उनके उंगली से खून निकल रहा था वो बहुत ही देखने में अच्छा नहीं लग रहा था। हमें लग रहा था कि अब मोहम्मद सिराज इंजर्ड हो गए हैं, अब हम उनको अगले मैच में ही देख पाएंगे। पर मोहम्मद सिराज की हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी कि पट्टी वट्टी बंधवा के मोहम्मद सिराज फिर से आए और वो गेंदबाजी करने के लिए तैयार हो गए। जैसे ही मोहम्मद सिराज रनअप लेने के लिए अपने बॉलिंग एंड में गए, वही जितने भी दर्शक बैठे थे स्टेडियम में सब तालियां बजाने लगे और मोहम्मद सिराज की तारीफ़ करने लगे। मोहम्मद सिराज के हिम्मत की दाद देने लगे कि इतने चोट लगने के बाद भी, खून निकलने के बाद भी मोहम्मद सिराज बॉलिंग करने को तैयार हो गए। मोहम्मद सिराज ने अपने उस ओवर में एक विकेट भी लिया। इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के मैच में वेंकटेश अय्यर, जिन्होंने आईपीएल में शानदार बल्लेबाजी किया था कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से, उन्होंने भी अपना डेब्यू मैच खेला। हालांकि उनको गेंदबाजी करने का मौका तो नहीं मिला, पर उन्होंने बल्लेबाजी ज़रूर की। उन्होंने दो गेंदों में चार रन बनाए और एक चौका मारा। हालांकि वेंकटेश अय्यर का जो ये डेब्यू मैच था, ये ड्रीम डेब्यू मैच तो हम नहीं बोल सकते, पर फिर भी वेंकटेश अय्यर एक बहुत ही अच्छे खिलाड़ी है, टैलेंट है, यंग है। आईपीएल में उन्होंने अपना टैलेंट दिखाया। केकेआर की तरफ से शानदार ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की उन्होंने और उम्मीद है कि आगे इंडियन टीम में भी उनको मौका मिलता रहेगा। हार्दिक पांड्या की जगह वो आए हैं, हार्दिक पांड्या भी इंजर्ड है, तो हम ये आ, सोच सकते हैं, समझ सकते हैं कि वेंकटेश अय्यर को और भी मौका मिलेगा और वेंकटेश अय्यर इस मौके को अपने हाथ से नहीं जाने देंगे। तो और ऐसे इंटरेस्टिंग खबरें जानने के लिए, क्रिकेट से जुड़ी हुई, आईपीएल से जुड़ी हुई, टी ट्वेंटी लीग से जुड़ी हुई खबरें जानने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।